हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल नॉलेज में। आज का टॉपिक है कि rajkaj portal पर हम efile ko recall kaise कर सकते हैं। रिकॉल का मतलब ये होता है कि जब भी हम हमारी जो efile होती है, जो भी हम फाइल चला रहे हैं rajkaj portal पर efile के माध्यम से, उसे हम जब किसी सामने वाले व्यक्ति को फॉरवर्ड करते हैं जो हमारे ऑफिस वगैरह में चैनल बना रहता है, उनको जब फॉरवर्ड करते हैं तो हमारे एड टू प्रिफर्ड लिस्ट में हमारे पास बहुत सारी एम्प्लॉय आईडी शो होती रहती है। गलती से हमें कभी किसी गलत एम्प्लॉय की एम्प्लॉय आईडी पे हमसे टिक हो जाता है और उसको फॉरवर्ड हो जाती है, फिर हम बोलते हैं कि आप उस फाइल को वापस से रिटर्न कर दीजिए। तो ऐसा करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, हम उस फाइल को बिना उनको बोले रिकॉल कर सकते हैं। एक तरीका क्या होता है कि जब हम कभी एम्प्लॉय आईडी डाल के सर्च करते हैं तो किसी ऐसे व्यक्ति के पास पहुंच जाती है जो ना हमारे डिपार्टमेंट पे है, ना उससे कोई लेना देना है, फिर भी वो फाइल वहाँ पहुँच जाती है। तब भी हम उस फाइल को इजीली रिकॉल कर सकते हैं, लेकिन हम रिकॉल एक ही कंडीशन में कर सकते हैं, जब तक उसने फाइल को रीड नहीं किया हो। आइए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं एक बार। सबसे पहले यहाँ sso ID मैंने लॉगिन कर लिया है, लॉगिन कर लेते हैं यहाँ पे। इसके बाद हम rajkaj efile पे क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद हम सबसे पहले यहाँ पे इनबॉक्स में efile पर जाएंगे। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैं कोई सी फाइल ले लेता हूँ। यहाँ मैंने फाइल एक ओपन कर ली है, इसको चेक बॉक्स पे टिक करके इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ मैं कुछ भी लिख देता हूँ अभी। इसके बाद हम यहाँ पे इसको सेव कर लेते हैं और सेव करने के बाद हमेशा हम फाइल को आगे फॉरवर्ड करने के लिए सेंड टू एनीवन करते हैं। सेंड टू एनीवन करते ही यहाँ पे मेरे एड टू प्रिफर्ड लिस्ट में 5 नाम शो हो रहे हैं। यहाँ मैं किसी भी नाम को एक बार सेलेक्ट कर लेता हूँ या मैं किसी और एम्प्लॉय आईडी पे इसको सर्च करके बताता हूँ आपको। इसको यहाँ से सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद ये फाइल मैं इनको सेंड कर देता हूँ जो भी एम्प्लॉय है। ये फाइल यहाँ मैंने सेंड कर दी है, बट मैं चाहता हूँ कि ये फाइल ये नहीं पढ़े उससे पहले मैं इसको वापस से रिकॉल कर लूँ, इसमें कोई आवश्यक संशोधन है या मुझे किसी अन्य व्यक्ति को यही फाइल भेजनी है, मेरे से गलती से ये फाइल इनके पास चली गई है, तो इस फाइल को रिकॉल हम कैसे करेंगे। यहाँ पे हमें सबसे पहले नीचे आउटबॉक्स में आना है। आउटबॉक्स में आने के बाद हमें यहाँ efile का ऑप्शन दिख रहा है, efile पे क्लिक करेंगे।
ई फाइल पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे जो मैंने फाइल फॉरवर्ड करी थी वो सबसे पहले ऊपर आ गई है। इसको मैं चेकबॉक्स पे टिक करूँगा। चेकबॉक्स पे टिक करने के बाद आपको ऊपर ऑप्शन मिल रहे हैं यहाँ पे create part file, view movement and recall. आप यहाँ पे रिकॉल पे इसको क्लिक करेंगे। रिकॉल पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे ये फाइल सक्सेसफुली आपके यहाँ वापस से इनबॉक्स में ई फाइल में चल जाएगी। एक बार चल के देखते हैं, यहाँ पे इनबॉक्स में जाते हैं वापस से और वापस से ई फाइल में जाते हैं। हम देखेंगे यहाँ ऊपर ही ऊपर हमारे पास वही फाइल आ गई है जो हमने रिकॉल करी थी। इसको ओपन कर लेते हैं एक बार। अब आप देखेंगे यहाँ सेकंड ऑप्शन देखिए आप, पैरा नंबर जो लिखा हुआ है, this file has been recalled by, जिसने भी ये फाइल रिकॉल करी है, जिसने फाइल चलाई थी इनिशियली, वो वापस से उनके पास ही आ गई है ये फाइल। तो इस तरह आप किसी भी फाइल को रिकॉल कर सकते हैं अगर वो किसी गलत एम्प्लॉय आईडी पे सेंड हो जाए या किसी आप किसी को पर्टिकुलर किसी को सेंड कर रहे हो वो फाइल और किसी अन्य व्यक्ति को वो सेंड हो जाती है, तो आप जब तक वो रीड ना कर ले उस फाइल को तब तक आप इजीली उसको रिकॉल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.